हाय गाइस, आज हम बनाएंगे वेजिटेरियन kimchi. वैसे तो ट्रेडिशनली kimchi में यूज़ होता है फर्मेंटेड श्रिम्प और फिश सॉस, लेकिन आज हम kimchi का वेजिटेरियन वर्जन बनाएंगे, वो भी indian cabbage के साथ। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस, यहाँ पर मैं लूँगी एक कैबेज। तो ये indian cabbage हमारा नॉर्मल ट्रेडिशनली नापा कैबेज यूज़ होता है, आपको फ़ोटो दिख रहा होगा, जो कि इंडिया में जल्दी अवेलेबल नहीं रहता है, बहुत ही मुश्किल से मिलता है। तो आज हम इससे हम kimchi बनाएंगे indian cabbage से, जो कि बहुत अच्छी बनती है। अभी हम इसको चंक्स में कट करना है, तो यहाँ पर इस तरीके से कट करूँगी और इसके चंक्स कर लूँगी। गाइस, अगर आप नापा कैबेज यूज़ कर रहे हो तो सिर्फ उसको हाफ में कट करना होता है और आगे का प्रोसेस करना होता है। तो गाइस, ये मैंने कट कर लिया है। अभी हम इसको साइड में निकाल लेंगे। तो मैंने निकाल लिया है। अभी हमें चाहिए दूसरे कुछ वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर मैं कैरेट यूज़ कर रही हूँ, स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स और ये स्प्रिंग अनियन का बल्ब। गाइस, इसके अंदर रेडिश भी यूज़ होता है, लेकिन मुझे रेडिश पसंद नहीं है तो मैं नहीं डालूँगी, मैं बस यही वेजिटेबल यूज़ करूँगी। तो इसको हमें कट कर लेना है। इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया है। अभी चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो गाइस, यहाँ पर मैंने एक कैबेज ले लिया है वापस से। अभी इसके ऊपर हम डाल लेंगे सॉल्ट। तो यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में सॉल्ट डालना है और थोड़ा सा हमें इसके ऊपर वाटर डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। इससे हमारा कैबेज सॉफ्ट और सीजनड हो जाता है। अभी आगे के प्रोसेस के लिए चलते हैं। तो यहाँ पर हमें बनाना है वाटर और फ्लावर का मिक्सचर, जो कि kimchi का बेस होता है और फर्मेंटेशन में भी हेल्प करता है। तो यहाँ पर एक पैन लिया है मैंने, गैस ऑन नहीं किया है। इसके अंदर मैंने पानी डाल दिया है और यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लावर यूज़ कर रही हूँ। आप rice flour या मैदा भी यूज़ कर सकते हो। और इसको अभी हम मिक्स कर देंगे वाटर के साथ में अच्छे से। सो गाइस, ये वाटर के साथ में अच्छे से डिज़ोल्व हो गया है। अभी हम फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें कुक करना है। फ्लेम को लो करना है। और गाइस, ये देखिए अभी ये कुक होना स्टार्ट हो गया है। इसको हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है ताकि लम्स फॉर्म ना हो। ये देखिए अभी एक थिक पेस्ट में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो चुका है। इसको हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है। इस तरीके से हो गया। अब ये हम इसको उतार ले लेंगे। सो गाइस, यहाँ पर हमने ठंडा कर लिया है इस पेस्ट को। अभी हम एक मिक्सचर जार लेंगे। इसके अंदर हम डालेंगे जो पेस्ट हमने बनाया हुआ है फ्लावर और वाटर का।
और अभी इसके बाद इसके अंदर हमें डालना है अनियन, ये नॉर्मल वाला अनियन है तो ये मैं डाल दूँगी। और इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है जिंजर और गार्लिक। गार्लिक की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए जिंजर से। अभी हम इसको एक पेस्ट बना लेंगे। ये बन गया है पेस्ट, चलो अभी kimchi बनाते हैं। सो गाइस यहाँ पर हमने जो कैबेज साइड में रखा हुआ था वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और सीजन हो गया है। अभी हम इसको वॉश कर लेना है अच्छे से और इसको अच्छे से ड्राई कर लेना है कुछ इस तरीके से। अभी मैं यहाँ पर एक सेम बोल लूँगी जिसमें मैंने कैबेज रखा था, उसको अच्छे से वापस से ड्राई कर लूँगी। कोई भी पानी नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। इसके बाद हमने जो ये पेस्ट बनाया हुआ था, जिंजर, गार्लिक, अनियन और वो पेस्ट का, तो ये मैं डाल लूँगी। अब इसके बाद हमें डालना है सॉल्ट और शुगर। गाइस शुगर से भी फर्मेंटेशन में हेल्प मिलती है, तो हमें इसको ज़रूर से डालना है। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ विनेगर, कि इससे खटास आएगी अगर आप इंस्टेंट भी खा रहे हो तो, तो ये मैं ज़रूर से डालती हूँ। उसके बाद मैं डालूँगी सोया सॉस। अगर आपके पास लाइट सोया सॉस हो तो आप थोड़ा ज़्यादा डालना। और यहाँ पर मैंने लिया है चिली फ्लेक्स और चिली पाउडर को मिक्स कर कर। ट्रेडिशनली वहाँ पर गोचू गारू यूज़ होता है कोरिया में, जो कि इंडिया में बिल्कुल ही रेयरली मिलता है, तो हम इसको यूज़ करेंगे। ये भी वैसे ही वर्क करेगा, तो हमें बस सेम क्वांटिटी में चिली फ्लेक्स और चिली पाउडर को मिक्स कर देना है। इसको अच्छे से अभी हम मिक्स कर देंगे। और गाइस ये हमारा kimchi पेस्ट रेडी हो गया है। सो, इसको अभी हमें ले लेना है और अभी हम इसके अंदर डालनी है वेजीज। तो यहाँ पर मैं कैबेज डाल रही हूँ और बाकी के जो हमने वेजीज कट की हुई थी वो भी मैं डाल दूँगी। गाइस इसके अंदर रेडिश भी यूज़ होती है, बट मैं नहीं डाल रही हूँ, मैंने पहले भी बताया है। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें जैसे मैंने कैरेट को कट किया है उस तरीके से आप रेडिश को भी कट कर लो और इसके अंदर डाल दो। तो गाइस हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है एकदम, हर एक वेजी पर ये जो kimchi पेस्ट है वो लग जाना चाहिए। तो गाइस ये मैंने मिक्स कर लिया है। अभी हम इसको एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। सो गाइस ये मैंने इसको ट्रांसफ़र कर दिया है और ये हमारा kimchi रेडी है। आप इसको ऐसे ही भी खा सकते हो, लेकिन ये फर्मेंट होने के बाद और भी अच्छा हो जाता है। तो मैं इसको जो है एयर टाइट कंटेनर में भर कर बस एक रात के लिए शाम को ये इसे बनाती हूँ और रात भर इसको बाहर रख देती हूँ फ्रिज के, और फिर सुबह में मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ तो ये एकदम अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। तो गाइस ये मैंने कुछ इस तरीके से किया हुआ है पहले kimchi को। तो यहाँ पर आपको डिफरेंट दिख रहा होगा ये ग्रीन अनियन में कलर में। तो ये हमारा फर्मेंटेड kimchi है, ये देखिए।
ये बहुत ही टेस्ट लगता है खाने में, रेमन के साथ खाओ या तो फिर राइस के साथ खाओ, बहुत ही अच्छा लगता है। और हाँ गाइस, क्या आपको पहले पता था कि kimchi कोरिया का नेशनल डिश है? मुझे तो नहीं पता था, मैंने अभी रिसर्च किया तो पता चला। सो गाइस, हमारा kimchi भी रेडी है, सो ज़रूर से ट्राई करना। सो गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।